जय श्री राम, जय श्री राम। हर जगह है राम जी की जय जयकार। इस राममयी माहौल में हमारा फ़र्ज बनता है कि हम आपके लिए लेकर आएँ राम मंदिर निर्माण की कला की एक सीरीज़। तो आइए शुरू करते हैं आज के अपने पहले वीडियो से, जिसमें हम देखेंगे राम मंदिर की वास्तुकला की जानकारी। इस मंदिर को अहमदाबाद के वास्तुकार सोमनाथ देवपुरा द्वारा बनाया गया है एवं गर्भगृह में स्थापित विशाल राम प्रतिमा का निर्माण मैसूर के प्रसिद्ध मूर्तिकार अरुण योगीराज द्वारा किया गया। यह मंदिर का निर्माण नागर शैली में किया गया है। नागर शैली के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए अगली रील का इंतजार करें। यह मंदिर में कुल तीन सौ बयानवे खंभे एवं चौवालीस दरवाजे हैं। इसकी लंबाई 380 फीट, चौड़ाई 350 फीट एवं ऊंचाई 161 फीट है। यह मंदिर त्रिमंजिला है। गर्भगृह में रामलला के बाल अवतार की प्रतिमा होनी है। वहीं प्रथम तल पर राम दरबार को विराजमान किया जाएगा। इस मंदिर में क्रमशः पांच मंडप हैं, जो नृत्य मंडप, रंग मंडप, सभा मंडप, प्रार्थना मंडप, कीर्तन मंडप हैं। मंदिर के चार कोनों में चार मंदिर का निर्माण किया है, जो सूर्यदेव, देवी भगवती, गणेश और शिव के हैं, जबकि उत्तर की ओर मां अन्नपूर्णा और दक्षिण की ओर महाबली हनुमान जी का मंदिर है। यह मंदिर का निर्माण बंसी पहाड़पुर गुलाबी बलुआ पत्थर से हुआ है, जो राजस्थान के भरतपुर जिले में पाए जाते हैं। यहाँ पर स्टील और लोहे के उपयोग को वर्जित रखा है, जबकि अंदर का सजावटी कार्य के लिए सफेद लरकाना और रंगीन संगमरमर का उपयोग किया है एवं स्तंभों के लिए मजबूत ग्रेनाइट पत्थर का उपयोग भी किया गया। भविष्य में मंदिर प्रांगण में महर्षि वाल्मीकि, महर्षि वशिष्ठ, महर्षि विश्वामित्र, महर्षि अगस्त्य, निषादराज, माता शबरी एवं देवी अहिल्या के धर्मरहिणी के मंदिर प्रस्तावित हैं। गर्भगृह की प्रतिमा और नागर शैली की समस्त जानकारी जल्द पाएंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जुड़े रहिए। जय श्री राम।